नमस्कार साथियों, जय हिंद। मेरा नाम है प्रितेश जोशी और आप सभी का स्वागत है Rajasthan exam by mission Gyan के इस चैनल पर। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं ठीक होंगे, बढ़िया आपकी तैयारी चल रही होगी और दिन ब दिन तैयारी में तेजी आती जारी होगी। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं एलडीसी दो हज़ार चौबीस की जो वैकेंसी है उसके संपूर्ण सिलेबस के बारे में। यानी हम सिलेबस को डिस्कस करेंगे, एग्जामिनेशन पैटर्न को देखेंगे और इन बातों के ऊपर चर्चा करेंगे कि साहब अगर हम युद्ध में जा रहे हैं और हमें रणनीति बनानी है तो रणनीति बनाने से पहले सबसे पहले हमें ध्यान रखना है कि भैया युद्ध में होगा क्या, यानी सिलेबस के ऊपर चर्चा करने वाले। तो चलिए भैया सिलेबस के बारे में चर्चा करते हैं, किस प्रकार से यहाँ पे क्या क्या चीजें आएंगी। हम सभी को ये बात पता है कि इस पूरी की पूरी एलडीसी की वैकेंसी के अंदर जो है हमें दो फेज देखने को मिलते हैं, फेज नंबर वन और phase number two. Phase number one की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमारा एमसीक्यू टेस्ट होता है जिसके बारे में हमने चर्चा करी थी, और इस एमसीक्यू टेस्ट के अंदर हमें दो पेपर्स देखने को मिलते हैं, पेपर नंबर फर्स्ट और पेपर नंबर सेकंड। जब मैं पेपर नंबर फर्स्ट की बात करता हूं तो यहां पर हमें ध्यान रखना है जो जनरल वाला पोर्शन है, जो आपने राजस्थान की तैयारी में देखा होगा, जिसके अंदर सामान्य ज्ञान वाला पोर्शन आता है वो आता है। और पेपर नंबर टू की अगर मैं बात करता हूं तो लैंग्वेज वाला पेपर आता है। यानी कि फेज वन के पेपर नंबर वन में हमें देखने को मिलेंगे सामान्य ज्ञान, दैनिक विज्ञान और गणित, जिसमें अवधि होगी तीन घंटे और अंक होंगे साहब सौ। साथ साथ में यहाँ पर हमें डेढ़ सौ क्वेश्चन करने पड़ेंगे। दूसरा वाला पार्ट होता है सामान्य हिंदी और अंग्रेजी वाला, जिसमें हमें तीन घंटे का पूरा पूरा पेपर होगा और साथ साथ में इसमें अंक देखने को मिलेंगे सौ, क्वेश्चन यहाँ पर डेढ़ सौ देखने को मिलेंगे, जो कि अपन ने पेपर पैटर्न के तौर पर समझा ही था। अब अपन चर्चा करते हैं और बढ़िया तौर पर सिलेबस समझने की कोशिश करते हैं कि एलडीसी का सिलेबस है क्या। चलिए तो अपन एलडीसी के सिलेबस की बात करते हैं। सबसे पहले अगर हम सिलेबस की बात करते हैं तो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं समसामयिक मामले, यानी कि ऐसा वाला पार्ट जो कि आपके करंट अफेयर्स से रिलेटेड है। यहां पर हमें देखने को मिलता है राष्ट्रीय और प्रादेशिक स्तर की जो प्रमुख घटनाएं हैं, मुद्दे हैं और उनसे संबंधित संगठन और संस्थाएं। संगठन और संस्थाओं से क्वेश्चन बहुत ज्यादा आते हैं जो करंट के अंदर भी इंपॉर्टेंट चल रहे हैं। जैसे जी ट्वेंटी चला था पिछले साल तो वो अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है, या फिर अगर कहीं के राष्ट्रपति जो है वो भारत के अंदर आते हैं, जैसे जयपुर के अंदर जो है हमें देखने को मिलते हैं फ्रांस के राष्ट्रपति आए थे, तो उसी स्थिति से क्वेश्चन हमें अटकता हुआ देखने को मिलता है। यानी इंपॉर्टेंट तौर पर ऐसे संगठन, ऐसी संस्थाएं और साथ साथ में ऐसे इंपॉर्टेंट इवेंट जो राष्ट्रीय स्तर पर, राज्य के स्तर पर बड़े इंपॉर्टेंट हो। इसके अलावा हमें देखने को मिलता है सब भूगोल वाला पार्ट। अब भूगोल की जब मैं बात करता हूं तो यहां पर हमें देखने को मिलता है भारत की पारिस्थितिकी एवं वन प्राणी, यानी पूरी की पूरी इंडिया की फिजियोग्राफी वाला पार्ट, यानी इंडियन ज्योग्राफी अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाती है। हालांकि क्वेश्चन इतने ज्यादा टफ नहीं आते, डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन आते हैं, चाहे वो आसपास के राज्यों से रिलेटेड हो या फिर हमें इंपॉर्टेंट तौर पे देखने को मिलता है कि जो एनसीईआरटी के अंदर इंडिया की फिजियोग्राफी के बारे में बताया गया उनसे क्वेश्चन यहाँ पर अटकते हुए देखने को मिलते हैं। इसके अलावा राजस्थान की भौतिक दशाएं जो कि है जलवायु, वनस्पति, मृदा, प्रमुख भौतिक विभाग, मानव संसाधन, जनसंख्या, जनजाति और राजस्थान के प्राकृतिक संसाधन जिनमें खनिज, वन, जल और पशु, वन्य प्राणी एवं संस्था। यानी कि हमें देखने को मिलेगा इस पूरे के पूरे पार्ट में आपको बढ़िया तौर पे पढ़ना है, दिमाग लगाना है किसको, इंडियन ज्योग्राफी वाले पार्ट को, और साथ साथ में आपको राजस्थान ज्योग्राफी को भी बढ़िया तौर पर फोकस करना है। अब जब मैं राजस्थान ज्योग्राफी की बात करता हूं तो हमें यहां पर देखने को मिलता है कि जो राजस्थान ज्योग्राफी वाला पोर्शन है उसके अंदर पूर्णतः करंट से रिलेटेड जो डेटा है, जो नई वाले हमें नए जिले देखने को मिले उनकी स्थिति से क्वेश्चन यहां पर पूर्णतः अटकते ही अटकते, ध्यान रखने वाली बात। इसके अलावा थर्ड वाला अगर बिंदु की तरफ चर्चा करता हूं तो यहां पर राजस्थान की कृषि और आर्थिक विकास की बात की गई। इसमें राजस्थान की प्रमुख फसलें, कृषि आधारित उद्योग, प्रमुख सिंचाई परियोजना, साथ साथ में मरुभूमि के विकास संबंधी परियोजना और हस्त उद्योग, विभिन्न आर्थिक योजनाएं। अब आपको यहां पर देखने को मिलेगा कि जो हमारे राजस्थान की आर्थिक समीक्षा वाला पार्ट है, राजस्थान की आर्थिक समीक्षा वाला पार्ट है, राजस्थान के बजट वाला पार्ट है, वो अपने आप में इंपॉर्टेंट हो ही जाता है, वहां से क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। अब एक बात ध्यान रखो, अगर आप तैयारी करने जा रहे हो तो आपको नया वाला जो आर्थिक समीक्षा, नया वाला जो बजट है वो बिल्कुल याद रखना चाहिए, दिमाग में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अच्छा, अब राजस्थान के पेपर पैटर्न की अगर मैं बात करता हूं तो डायरेक्ट वहीं से फैक्ट्स आते हैं जो हर बार पूछे जा रहे हैं। तो यहां पर ज्यादा फोकस हमें करना है कि जो बजट का नया डेटा है या आर्थिक समीक्षा का जो नया डेटा है वो अपने आप को इंपॉर्टेंट तौर पर याद रखना है। फिर नेक्स्ट वाला पार्ट आता है सब राजस्थान की इतिहास और साथ साथ में संस्कृति वाला पार्ट। अब राजस्थान की इतिहास और संस्कृति वाला पार्ट है तो राजस्थान की हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर वाला पार्ट है। अगर आपने सी ई टी दिया है, ऑब्वियसली आप सी ई टी क्वालिफाई करके ही जो है एल डी सी का एग्जाम देंगे, तो सी ई टी के अंदर आप जो पूरे के पूरे पोर्शन पढ़ चुके हो, सेम टू सेम वही हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर वाला पार्ट पढ़ना है। यानी आपको यहाँ पर मध्यकालीन इतिहास को पढ़ना है, जिसके अंदर जितने भी राजवंश थे, उनकी राजस्व व्यवस्था थी, उनके द्वारा जो सांस्कृतिक रचनाएं की गई, संरचनाएं बनाई गई, उनके बारे में क्वेश्चन देखने को मिलता है। अच्छा, इसके अलावा स्वतंत्रता आंदोलन एवं राजनीतिक चेतना, यानी राजनीतिक चेतना का मतलब है, राजनीतिक चेतना का मतलब है प्रजामंडल आंदोलन। डायरेक्ट क्वेश्चन यहां से बनते हैं। राजनीतिक पुनर्गठन, साथ साथ में लोक भाषाएं, बोलियां, साहित्य, लोक संगीत एवं लोक नृत्य, संत कवि, योद्धा, लोक देवता, मेले एवं त्योहार, रीति रिवाज, वेशभूषा और आभूषण। यानी साहब ये तो वही क्वेश्चंस हैं जो बार बार रिपीट होते हैं। यानी सी ई टी की तैयारी को अब बस अपने को थोड़ा रिफ्रेश करना है, कंपटीशन जो है हमें यहाँ पर बढ़िया देखने को मिलेगा, तो बस फोकस करना है कि सारे के सारे वो पॉइंट्स जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं सी ई टी, उनके अंदर एडिशनल चीजें ऐड करते करते अपना काम चल जाएगा। फिर आ जाता है साहब राजस्थान का औद्योगिक विकास। अभी राजस्थान का औद्योगिक विकास यानी बात कर रहे हैं साहब राजस्थान की इकोनॉमी वाले पार्ट, इसके बारे में चर्चा करते हैं। इसके अंदर हमें देखने को मिलेंगे प्रमुख उद्योग एवं औद्योगिक क्षेत्र, कच्चे माल की उपलब्धता, खनिज आधारित बड़े छोटे कुटीर उद्योग और साथ साथ में ऊर्जा के स्रोत, जल विद्युत, तापीय अणु और सौर ऊर्जा। अब ये जो पूरा का पूरा वाला पार्ट है इसके अंदर आपको करंट से जोड़कर चीजों को देखना पड़ेगा। करंट से जोड़कर ये कि जो नया डेटा आया है, यानी हमें कहीं सोलर एनर्जी का कोई प्लांट लगा है तो उसके जो नया डेटा आया है वो हमें देखना पड़ेगा, वहां से क्वेश्चन डायरेक्ट तौर पर आते हैं। ये ऐसा पार्ट है जो स्टैटिक वाला पार्ट और साथ साथ में करंट वाले पार्ट को जोड़कर रखता है, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसमें से अच्छे नंबर आ सकते हैं। नेक्स्ट आपका पार्ट आता है साहब दैनिक विज्ञान यानी कि एवरीडे साइंस वाला। अब दैनिक विज्ञान के बारे में हम चर्च कर, चर्चा करें तो हमें देखने को मिलता है जो टेंथ की जो साइंस की किताब है, पुरानी वाली आरबीसी की किताब है, वहां से डायरेक्ट ऐसे टॉपिक लिए गए हैं। और जब सीईटी की तैयारी करी होगी तो सेम टू सेम यहाँ पर भी टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। यानी कि आपको देखने को मिलेंगे सब भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन, साथ साथ में आपको धातु एवं अधातु उनके यौगिक, कार्बन तथा कार्बन के प्रमुख यौगिक, और साथ साथ में आपको यहाँ पर प्रकाश का परावर्तन और इसके नियम, विद्युत यानी जो इलेक्ट्रिसिटी वाला पार्ट है, विद्युत धारा, ओम का नियम, साथ साथ में विद्युत सेल, इसके अलावा विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के नियम, इसके अलावा विद्युत मोटर और साथ साथ में अंतरिक्ष एवं सूचना प्रौद्योगिकी। अब देखो ये वाला जो पूरा का पूरा पार्ट है ये तो हमने स्टैटिक तौर पर पढ़ा था, जिसमें हम दसवीं तक के जो साइंस के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स थे उनको अपन ने बढ़िया तौर पर कवर किया था। अगर आपने नौवीं और दसवीं की एनसीईआरटी आरबीएससी पुरानी वाली किताब से बढ़िया नोट्स बना रखे हैं या फिर Rajasthan exam by mission Gyan के चैनल पर वीडियो देख रखे हैं तो आप बड़ी आसानी से इन सारे के सारे टॉपिक को कवर पर कर पाओगे और कवर इतने अच्छे कर पाओगे कि उनसे बाहर से क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा। तो बढ़िया तौर पर आप क्लासेस देखना। इनके अलावा देखो ये वाला जो पार्ट है स्पेस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाला पार्ट, इसमें हमें करंट के क्वेश्चन ज्यादा देखने को मिलते हैं। यानी स्टैटिक तो यही हो गया सब, पहला सैटेलाइट हो गया या पहला इंपॉर्टेंट कोई रॉकेट हो गया या हमारे पीएसएलवी या जीएसएलवी, वहां से क्वेश्चन आ गए। लेकिन करंट के क्वेश्चन, चंद्रयान से क्वेश्चन पूरी तरीके से आते हैं। साथ साथ में हमें देखने को मिलता है कि जो अभी रिसेंट के दिनों में जो इंपॉर्टेंट इसरो द्वारा चलाए गए कार्यक्रम है, जो प्रोग्राम्स है, उनके ऊपर क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और साथ साथ में डीआरडीओ के जो इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स है वहां से भी क्वेश्चन अटकते हैं। अच्छा, इसके अलावा हमें देखने को मिलता है अनुवंशिकी से संबंधित शब्दावली और साथ साथ में गुणसूत्र की संरचना, इसके अलावा मनुष्य में लिंग निर्धारण और साथ साथ में ये पूरा का पूरा पार्ट ऐसा साइंस का है जो आपको इस चैनल के ऊपर जो साइंस की प्लेलिस्ट है उसमें टॉपिक बाय टॉपिक बढ़िया तौर पर अच्छे कंटेंट के साथ जो है वो देखने को मिलेगा। अब सब जब हम साइंस की बात करते हैं तो उसी के साइंस का एक पार्ट हमें देखने को मिलता है और वो आता है सब आपका एनवायरमेंट वाला पार्ट। एनवायरमेंट वाला पार्ट। अब देखो एनवायरमेंट वाले पार्ट भी आजकल के तौर पर देखिए ना तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता जा रहा है, लगातार यहां से क्वेश्चन बढ़ते जाए। जैसे कि इसके अंदर हमें एनवायरमेंटल स्टडी यानी कि पर्यावरण पर्यावरण अध्ययन, पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना और साथ साथ में biotic factors of the ecosystem, इसके अलावा हमें रासायनिक चक्र और जैव भूचक्र, नई पादप किस्मों का परिवर्तन, साथ साथ में हमें देखने को मिलता है जंतुओं का आर्थिक महत्व, रक्त समूह और साथ साथ में आरएच कारक रोगाणु एवं मानव स्वास्थ्य, साथ साथ में human disease causes on cure. यानी सिंपल सी बात है कि बायोलॉजी जो है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, जैव विज्ञान बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। यानी आपको फोकस किस पर करना है, सब जैव विज्ञान बढ़िया तौर पर पढ़ लिया हमने, साइंस टेक वाला पार्ट पढ़ लिया और फिजिक्स और केमिस्ट्री के सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो यहाँ पर दिए गए हैं उनको अगर हमने पढ़ लिया तो साइंस में हमारे शानदार और अच्छे नंबर आएंगे आएंगे, कोई नहीं रोक सकता। अब आ जाता है सब मैथ्स मैथमेटिक्स वाला। तो जो नॉन मैथ्स वाले बैकग्राउंड के लोग हैं उनको घबराहट होगी कि साहब हमारा तो मैथ्स का बैकग्राउंड है नहीं, तो फिर हमें एक जो है यहाँ पर एक नेगेटिव पार्ट मिलता है कि हमारी तैयारी कैसे हो पाएगी। बिल्कुल मत घबराओ। देखो जब मैं मैथ्स की बात करता हूं तो R S M S S B ने इतने सारे एग्जाम लिए और इतने सारे एग्जाम्स को देखते हुए एक पैटर्न जो है वो निर्धारित किया कि सब प्रतिशत से इतने क्वेश्चन आते हैं, रेशियो प्रोपोर्शन से ऐसे क्वेश्चन आते हैं, और वो सारे के सारे वीडियो आपको इस चैनल के ऊपर देखने को मिलेंगे। अगर हम चर्चा करते हैं इंडेक्स की, यानी कौन कौन से टॉपिक आ रहे हैं, तो देखो साहब वैदिक विधि से पूर्ण संख्याओं का वर्णन, गुणखंड, बहुपद के गुणखंड, समीकरण के दो चर दो चरों वाले रैखिक समीकरण, इसके अलावा एक बिंदु पर बनाने वाले कोण, समतल आकृतियों का क्षेत्रफल, कोण एवं उनके माप, आंकड़ों का चित्रण, निरूपण, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, माध्य विचलन, जन्म मृत्यु सांख्यिकी एवं सूचकांक। यानी ये सारे के सारे पार्ट आपको सी ई टी के अंदर देखने को मिलेंगे। अब आप देखो भाई, सी ई टी के आप ऑलरेडी प्रिपरेशन कर चुके हो, टेन प्लस टू लेवल की अगर मैं बात करता हूं तो सेम टू सेम यहां से टॉपिक अड़ते हुए देखने को मिलेंगे। अब जब वहां तैयारी करी, अच्छे नंबर लेकर आए हो, अब एल डी सी के अंदर भी उस तैयारी को बढ़िया तौर पर स्ट्रॉन्ग कर। ये सारे के सारे टॉपिक, चाहे साइंस हो, चाहे जी के हो, चाहे मैथ्स हो, इस चैनल के ऊपर रिकॉर्डेड पार्ट्स के अंदर प्लेलिस्ट के तौर पर शानदार तौर पर रखे हुए। अब अपन आगे बढ़ते हैं सब नेक्स्ट वाले पार्ट की तरफ, यानी पेपर नंबर टू की तरफ। पेपर नंबर टू की अगर हम बात करते हैं तो हमें यहाँ पर जनरल हिंदी और इंग्लिश वाला पार्ट देखने को मिलता है, यानी ये लैंग्वेज वाला पार्ट है। और जितना शानदार तरीके से आपका लैंग्वेज वाला पार्ट होगा उतना ही आपको तैयारी के अंदर भी कॉन्फिडेंस आएगा और आपके सिलेक्शन के चांस भी बढ़ जाएंगे। क्योंकि देखो भाई, डेढ़ सौ क्वेश्चन वहां से आएंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चन यहां से आएंगे। अब यहां पर आपको सिर्फ दो ही सब्जेक्ट पढ़ने हैं, वहां पर आपको अगर डिवाइड करते जाएं तो कितने सारे सब्जेक्ट पढ़ने को पड़ते हैं। यहां की अगर हम बात करते हैं तो हमें क्या देखने को मिलता है सब पेपर नंबर टू के अंदर सामान्य हिंदी, सामान्य हिंदी के अंदर संधि एवं संधि विच्छेद, सामसिक पदों की संरचना, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची, विपरीतार्थक, अनेकार्थक, शब्द युग्म, साथ साथ में संज्ञा शब्दों का विश, विशेषण बनाना, शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि, वाच्य, क्रिया और वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द। यानी ये ऐसे पार्ट हैं जिनको आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो। इसका एक पढ़ने का आसान तरीका बता देता हूं। अगर आप हिंदी की तैयारी कर रहे हो और आपको चीजों को बार बार याद करने वाली समस्या आ रही है तो क्या करो, एक अपनी कॉपी बना लो जिसमें जो नवीं से बारहवीं की जो हिंदी की किताब, व्याकरण किताब आती है आर बी एस सी की, उसको डाल लो और साथ साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में आए हुए, किसी भी किताब में से अगर आए हुए एग्जाम में क्वेश्चन है, उनको बढ़िया तौर पर पढ़ लो। यही चीज अगर आप वीडियो के माध्यम से करना चाहते हो तो सबसे अच्छा तरीका है, प्लेलिस्ट में आपको हिंदी की प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें श्रवण सर द्वारा बढ़िया तौर पर ये जो सारे के सारे टॉपिक्स हैं उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए गए। अब उनको ढंग से कर लोगे तो सारा काम हो जाएगा, चीजें याद आ जाएगी। नेक्स्ट अपना इंपॉर्टेंट पार्ट सब हिंदी का ही, मुहावरे एवं लोकोक्तियां, अंग्रेजी की पारिभाषिक शब्दावली, साथ साथ में सरल, संयुक्त और मिश्र अंग्रेजी वाक्यों का, और साथ साथ में कार्यालय पत्र से संबंधित ज्ञान। देखो यहाँ पर ये बात याद रखनी, कार्यालय पत्र नहीं लिखवाएंगे, आपके एम सी क्यू के क्वेश्चन आएंगे, फॉर्मेट से क्वेश्चन यहाँ पर ज्यादा देखने को। नेक्स्ट अपना पार्ट है सब जनरल इंग्लिश का, यानी अगर मैं हिंदी की बात करूं तो पिचहत्तर क्वेश्चन वहां से और इंग्लिश की बात करूं तो पिचहत्तर क्वेश्चन यहां से। क्वेश्चन की बात करूं तो दोनों पिचहत्तर पिचहत्तर तौर पे इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर हमें टेंसेस, अच्छा एक्टिव पैसिव वॉइस, साथ साथ में narration, transformation, use of article determiner, preposition, translation of simple sentences, correction of sentences, glossary of official, synonym, antonym, one word substitution, साथ साथ में confusable word, comprehension of given passage और नॉलेज ऑफ राइटिंग लेटर, यानी लेटर वाले अगर पार्ट की बात करता हूं तो भी यहां पर आपको एम सी क्यू के हिसाब से ही चीजें देखने को मिलेगी। अब साहब हमारा फर्स्ट फेज यानी पार्ट वन और पार्ट टू बढ़िया तौर पर हो गया।
ये सिलेबस बताने के लिए मैंने आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर जो ध्यान रखने वाली है कि इन सारे के सारे पार्ट की अलग अलग स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। यानी अगर आप हिंदी को पढ़ रहे हो तो मैंने आपको बताया कि साहब कॉपी बनानी है, उसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और नवी से जो बारहवीं की किताब है, जो आर बी सी की किताब आती है जो टेलीग्राम चैनल पे डली हुई है, उसको अगर आप पढ़ोगे तो आपका वहां पर बढ़िया काम चल जाएगा। इंग्लिश के लिए भी सेम टू सेम आपको यही काम करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के ऊपर फोकस करना है, जिसकी वीडियो ऑलरेडी यहाँ पर अवेलेबल है। तो यानी अब इंतजार किसका, सारे के सारे सब्जेक्ट यहाँ पर पूरी तरीके से बन चुके हैं, बने हुए हैं। सीईटी में हमने पढ़ा है उनको और उनमें से क्वेश्चन पूरी तरीके से अटके। जब C E T ten plus two हुआ था और सीईटी ग्रेजुएशन हुआ था तो मैंने आपको बताया था कि देखो सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो इस तरीके से ऐसे ऐसे आए हुए हैं। तो बिल्कुल निश्चिंत रहकर अपनी तैयारी को धार देनी है, अपनी तैयारी को और ज्यादा बढ़ाना है। टाइम मिला है तो टाइम का अच्छे से इस्तेमाल करना है और बिना किसी टेंशन के लग जाना है कॉपी पेन और मोबाइल के अंदर Rajasthan exam mission Gyan YouTube channel लगाकर। तो आशा करता हूं आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। मिशन ज्ञान के परिवार के साथ बने रहें और क्लासेस को इसी प्रकार शेयर कीजिए। अंत में एक ही बात, भारत है मेरी जान और मिशन है मेरा ज्ञान। जय हिंद, जय भारत और जय Rajasthan. Thank you, thank you so much.